तो आज की वीडियो में बात करेंगे यहाँ पर क्या LIC डूब जाएगा, जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी, और अभी तो जिंदगी ही बाकी है, लेकिन यहाँ पर ऐसी न्यूज आने लगी है कि यहाँ पर LIC डूब सकता है। तो सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ यहाँ पर डिटेल के अंदर, और साथ के साथ यहाँ पर हम as a crypto investor obviously क्या है कि क्रिप्टो के अंदर ही खाली इन्वेस्ट नहीं करते, हम मल्टीपल जगह इन्वेस्ट करते हैं। और हमारी कोई यहाँ पर ऐसा नहीं है कि stock market है, ठीक है यार, stock market stock market की जगह stock market में भी लोग इन्वेस्ट करते हैं और stock market भी कोई गलत चीज़ नहीं है। यहाँ पर लोग म्यूचुअल फंड में करते हैं इन्वेस्ट, लोग ऑब्वियसली इंश्योरेंस लेते हैं। अब इंश्योरेंस और क्रिप्टो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, LIC अपनी लेवल के ऊपर अलग चीज़ है। तो यहाँ पर बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारी क्वेरीज, क्या LIC के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है वो डूब जाएगा, मार्केट के अंदर जो रिपोर्ट करी जा रही है कि भैया अडानी डूब रहा है तो अडानी का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर LIC ने अडानी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, और जब अडानी यहाँ पर डूबेगा तो LIC को लेके डूबेगा। देखो, पॉलिटिकल बयानबाजी अलग होती हैं, पॉलिटिकल में क्या है कि एक चीज़ को क्या है कि बढ़ा चढ़ा के बोला जाता है, बट फैक्ट्स क्या है वो सारा आपके सामने है। तो सीधे यहाँ पर चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और बात करते हैं फैक्ट्स के साथ में। तो यहाँ पर सबसे पहली चीज़ क्या है कि थर्ड फेब यानी कल की अपडेट है, LIC to schedule call with Adani top management to understand their strategy. आगे क्या रहने वाली है उनकी स्ट्रेटजी, क्या सारी चीज़ें होने वाली हैं, क्योंकि LIC और SBI का अच्छा खासा एक्सपोजर है अडानी शेयर के अंदर। जब LIC हमें कोई भी रिटर्न देती है तो ऑब्वियसली क्या है कि ये जो रिटर्न होते हैं ये हमसे पैसा लिया जाता है, ये और कहीं छोटी छोटी कंपनी में, बड़ी बड़ी कंपनी में, मल्टीपल जगह डाइवर्सिफाई करके इस पैसे को इन्वेस्ट किया जाता है। और इंडिया के अंदर क्या है कि एक रेगुलेटरी अथॉरिटी है जो यहाँ पर ये डिसाइड करती है कि आप कितना पैसा कहाँ कहाँ इन्वेस्ट कर सकते हो। तो उसके बारे में मैं बहुत डिटेल में बात करूंगा, उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो सबको पसंद आएगी। तो यहाँ पर क्या है कि जो LIC है, यहाँ पर LIC की तरफ से यहाँ पर अपडेट आई है कि उनका कितना पैसा अडानी ग्रुप में इन्वेस्ट है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, earlier this week LIC said it has an exposure of thirty six thousand four hundred seventy four crore to Adani group. तो इन्होंने क्या है कि यहाँ पर छत्तीस हजार चार सौ चौहत्तर करोड़ का इन्वेस्ट किया था अडानी के शेयर्स के अंदर। साथ ही साथ जो ये यहाँ पर क्या है कि रिपोर्ट आई है, इसके अंदर इन्होंने ये भी बताया कि अभी कितना पैसा LIC के पास में, कितने मतलब टोटल एसेट है। The total asset under management by LIC are over 41.66 lakh crore rupees. अब यहां पर टोटल जो एसेट है वो कितनी है, 41.66 लाख करोड़, और इन्वेस्टेड कितनी है यहां पर 36,474 करोड़, तो लेस देन 1% आप कह सकते हो।
अब यहाँ पर further it may be appreciated the that the credit rating of all of the Adani debt security held by LIC are double A and above, which is in compliance with the IRDAI। तो ये क्या एक रेगुलेटरी अथॉरिटी है जो यहाँ पर क्या कि ये डिसाइड करती है कि भैया ऐसा ना हो कि अब कोई वॉलेटाइल कंपनी है या फिर कोई ऐसी कंपनी है जहाँ पर क्या है कि सारा ही पैसा इन्वेस्ट कर दिया, पता चला कि वो कंपनी डूब गई तो सब कुछ डूब गया, ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पर जो IRDAI है वो क्या है कि एक अथॉरिटी है जो क्या है कि सारी कंपनीज के लिए नियम बनाती है और उस नियम के मुताबिक आप किसी भी एक कंपनी के अंदर, दो कंपनी के अंदर, चार कंपनी के अंदर इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तो ज़्यादातर जो LIC इन्वेस्ट करती है वो क्या है कि गवर्नमेंट बॉन्ड्स के अंदर, गवर्नमेंट शेयर्स के अंदर या ऐसी स्कीम के अंदर जहाँ पर क्या है कि बहुत ज़्यादा पैसा सेफेस्ट माना जाता है। तो यहाँ पर आप, आप सोचिए कि एक परसेंट पैसे से अडानी का शेयर अगर बिल्कुल जीरो भी हो जाता है तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा इतना इंपैक्ट पड़ सकता है LIC के ऊपर। और ऑब्वियसली जीरो तो नहीं होगा क्योंकि अडानी के पास में भी उन ऑब्वियसली उन्होंने अपने शेयर होल्डिंग पर रखे हुए हैं, एक तरह कोलेटरल किए हुए हैं, उनकी बहुत सारी एसेट जो है फिजिकल एसेट है यार। और फिजिकल एसेट जैसे कि एयरपोर्ट है, तो एयरपोर्ट के अंदर ऑब्वियसली ज़मीन है, पूरा इंफ्रा है, और एयरपोर्ट को कौन लेके भागेगा? अडानी चलो विदेश भी भाग जाता है तो वो एयरपोर्ट थोड़ी लेके भाग जाएगा। उनके पास में पोर्ट्स हैं, उनके पास में बहुत सारी फिजिकल एसेट है, नो डाउट। अब ऐसे में क्या है कि यहाँ पर जो इनके यहाँ पर क्या है एक्सपोजर है वो ऐसा एक्सपोजर जरूर है कि इससे क्या है कि एटलीस्ट इतना इंपैक्ट जरूर पड़ सकता है, क्योंकि LIC के शेयर डाउन होंगे, क्योंकि ऑब्वियसली हो रहे हैं कंटिन्यू LIC के शेयर फॉल हो रहे हैं, इससे LIC की वैल्यूएशन कम हो रही है, LIC के शेयर की वैल्यू कम होगी, तो ऑब्वियसली क्या है कि पूरी पूरी कंपनी के ऊपर इफेक्ट तो आएगा। पूरी कंपनी के ऊपर जब इफेक्ट आएगा तो यहाँ पर ये जो इफेक्ट है आप कह सकते हो शॉर्ट टर्म है, क्योंकि LIC ने ऑलरेडी यहाँ पर पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई किया हुआ है। ज़्यादा से ज़्यादा ये हो सकता है कि जो हमारा रिटर्न है उसके अंदर शायद उस लेवल का रिटर्न ना मिल पाए, क्योंकि LIC की सबसे जो बड़ी चीज़ है, सबसे बड़ी स्ट्रॉन्ग चीज़ है, LIC के ज़्यादातर रिटर्न प्लान क्या है कि वो गारंटीड होते हैं। अगर उन्होंने कमिट किया हुआ है कि अगर आपका आपको टेन ईयर्स बाद इतना मिलेगा तो इतना ही मिलेगा, वो गारंटीड है। उसका क्या है कि stock market से ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है। तो यहाँ पर ज़्यादातर प्लान LIC के वो गारंटीड वाले प्लान है। अब यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा आगे की तरफ जाएं तो LIC investment in Adani firm fall by half in six trading session. अब क्या होगा, जो अमाउंट लगाया, जैसे इसको थोड़ा सा और समझते हैं, जो अमाउंट उन्होंने लगाया, फॉर एग्जांपल कि मेरा कोई स्टॉक है, उस स्टॉक की वैल्यू वन थाउजेंड रुपीज़ है, वन थाउजेंड का एक शेयर है, और आपने क्या किया, आके अपने एक लाख रुपए लगा दिए मेरे शेयर के अंदर, और मेरे शेयर जो यहाँ पर क्या कि एक हज़ार का था वो छः सौ रुपये का रह जाता है। तो जो आपने एक लाख रुपए लगाए हैं उसका चालीस परसेंट ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा, तो जो एक लाख लगाए थे वो आपके सिक्सटी थाउजेंड रह जाएंगे। तो सेम यहाँ पर क्या हो रहा है कि जब ये स्टॉक सेवेंटी फाइव परसेंट गिर गया भैया LIC में बचा क्या जो लगाया था उसका काफ़ी हद तक डाउन हो गया, राइट। तो LIC क्या कि अपना ट्रस्ट लूज करेगी, और एक बार क्या कि मार्केट बनाने में बहुत टाइम लगता है। LIC के ऊपर क्या है कि लोगों का बिलीव बहुत ज़्यादा है, बट ऐसे में क्या है कि जो ये अमाउंट है उसका 75% गिर जाना अपने आप में बहुत बड़ा इंपैक्ट करेगा शॉर्ट टर्म के लिए। बट ऐसा नहीं है कि आपका पैसा बिल्कुल जीरो हो जाएगा, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, पैसा आपका रहेगा, क्योंकि इन्वेस्टमेंट जो LIC के अंदर है, LIC ने जो इन्वेस्ट किया है वो इतना अमाउंट ही किया है कि जितना उन्हें पता है कि हाँ, जैसे हम ऑल्ट कॉइन के अंदर डाल देते हैं, शिबा इनु के अंदर डाल देते हैं, ऐसा ही इन्वेस्टमेंट उन्होंने किया है। अब यहाँ पर जो रिपोर्ट आ रही है तो यहाँ पर इन्होंने ये यहाँ पर भी यही चीज़ कही है इन्होंने कि ये IRDAI के फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर हम इसको लेके चल रहे हैं, तो उस, लोगों को घबराने वाली बात नहीं है। ये चीज़ है जो LIC की तरफ से की कही गई है। अब इसमें आगे क्या है क्या नहीं है, LIC ने हो सकता है कोई चीज़ छुपाई हो, उसका अभी तक यहाँ पर क्या है कि कुछ भी नहीं पता है। बट यहाँ पर घबराने वाली बात, यहाँ पर डरने वाली बात, यहाँ पर पॉलिटिकल बयानबाजी मैं देख सुन रहा था बहुत सारे जो अपोजिशन वाले लीडर हैं, ऑब्वियसली क्या है कि देखो अपोजिशन को क्या है कि मौका मिलना चाहिए, कोई भी हुआ, अगर ये बीजेपी भी अपोजिशन में होती ये भी यही, यही चीज़ कहती है, तो, तो इनका सबका क्या कि सेम ही सेम ही चीज़ है। बट यहाँ पर हम एक न्यूट्रल वे से देखें तो पैसा कहीं नहीं जा रहा है, पैसा कहीं नहीं डूब रहा है। बट LIC के अंदर जो ये इतना बड़ा यहाँ पर जो अमाउंट है इसका इनका ज़रूर अभी के लिए शॉर्ट टर्म के लिए 75% डाउन हो गया टॉप से। इन्होंने जब लगाया था उसकी क्या वैल्यू थी उस टाइम का यहाँ पर नहीं पता है। और यहाँ पर क्या कि अभी एक न्यूज़ भी आ रही है कि शॉर्ट सेलिंग बंद करने वाले हैं इंडिया के अंदर, तो भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये तो क्या है कि आप क्या है कि इन्वेस्टर को अगर हम बोलेंगे bitcoin को शॉर्ट नहीं कर सकते तो ऑब्वियसली क्या है कि फिर तो सब लॉन्ग ही करेंगे और उसका प्राइस तो कहाँ पहुँचेगा कोई पता नहीं है। तो ये यहाँ पर क्या है कि मोटा मोटा समरी है LIC वालों के लिए, और LIC वालों को बिल्कुल मुझे नहीं लगता कि अभी यहाँ पर क्या है कि घबराने वाली कोई बात है ये यहाँ पर, क्योंकि मैं भी LIC के अंदर इन्वेस्टर हूँ, मैं, मैं, मेरे, मेरे भी काफ़ी सारे प्लान LIC के अंदर हैं, मेरी फैमिली के भी काफ़ी सारे LIC प्लान हैं। तो यहाँ पर न्यूज़ को देखकर और जो social media के ऊपर चीज़ें देख के उनको देख के मुझे नहीं लगता कि आपको घबराना चाहिए, क्योंकि मैं न्यूट्रल होकर वीडियो बना रहा हूँ। मैं क्रिप्टो में इन्वेस्ट करता हूँ या क्रिप्टो होल्ड करता हूँ, तो ऐसा नहीं है कि जी यहाँ पर अननेसेसरी वीडियो बना के LIC के लोगों को यहाँ पर डराओ कि भैया हाँ ऐसा हो जाएगा stock market वाले को। ठीक है, मार्केट के अंदर होता है, एफ टी एक्स यहाँ पर पूरी तरह से डूब गया, एफ टी एक्स के साथ में जो भी चीज़ें हुई यहाँ पर stock market वालों ने बहुत ज़्यादा टारगेट किया, पर हम यहाँ पर क्या कि किसी को टारगेट नहीं करना चाहते। हमारा पर्पस सिंपल ये है कि लोगों के बीच में जो डर है वो यहाँ पर नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ क्या है कि जो एक तरीके से यहाँ पर ऐसे लोग हैं जिनको क्या है कि सिर्फ न्यूज़ देख ली उन्होंने LIC डूब जाएगा, उनको लग रहा है कि भैया हमने यहाँ पर अपनी बेटी की शादी के लिए, हमने यहाँ पर एक अपना घर बनाने के लिए, एक हमने यहाँ पर क्या कि अपने रिटायरमेंट प्लान के लिए LIC में पैसा डाला था, वो डूब जाएगा, वो परेशान है, तो उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ इस वीडियो का पर्पस इतना है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, लास्ट तक देखिए, तो कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी।